Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज मार्केट बहुत बड़ा गैप डाउन हुआ, एक बहुत बड़ा क्रैश देखने को मिला। अमूमन अगर आप देखेंगे जो बजट वाले दिन के बाद का इतना बड़ा क्रैश आज देखने को मिला और बहुत सबका पोर्टफोलियो ऑलमोस्ट जो है डेड हो गया, रेडनेस चारों तरफ रेडनेस देखने को मिली। तो आज की वीडियो समझने वाले कैसे क्या रीजंस हैं इस बड़े इतने बड़े क्रैश के का क्रैश के बाद और आगे कल कौन से इंपॉर्टेंट लेवल्स होने वाले हैं वॉच आउट करने के लिए, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है आपको कि अपने पोर्टफोलियो को इस टाइम कैसे बचाना है, क्योंकि पोर्टफोलियो बचाना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अदरवाइज क्या होगा कि बहुत लंबे समय तक लॉन्ग बहुत सारे लोग जो है लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर बन जाएंगे। ऐसा इसलिए कहते हैं क्योंकि अगर राइट टाइम पर अगर आप एग्जिट नहीं करते हैं तो फिर मजबूरी में आप उस स्टॉक को होल्ड करते हैं और स्टॉक स्टॉक को होल्ड करने का मतलब ये होता है कि फिर आप लॉन्ग टाइम इन्वेस्टर बन जाते हैं, क्योंकि जब तक मार्केट में आप वापस से आपके स्टॉक का प्राइस उस लेवल पे नहीं आएगा तब तक आप, आप, आप एग्जिट नहीं करोगे। इन that case आप एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर बन जाते हो। तो डिस्कस करते हैं सबसे पहले इंपॉर्टेंट रीजन के बारे में जिसकी वजह से मार्केट हमारा क्रैश हुआ। तो सबसे पहले जो रीजन जो मार्केट में आ रहा है वो है यूएस रिसेशन का डर। That means क्या है कि मार्केट ग्लोबल वर्ल्ड में एक जो आप देखेंगे गोल्डमैन सैक्स का रिपोर्ट आया उसके अकॉर्डिंग क्या है यूएस जो है एक रिसेशन में जा सकता है। जो उनका जॉब डे जॉब डेटा आया उसके अकॉर्डिंग क्या हुआ कि बहुत ज़्यादा लोगों ने जो है जॉब के लिए कि जो उनका इंसेंटिव चलती है जॉब लेने के, जिनके पास अगर जॉब नहीं है तो इंसेंटिव प्लान करते हैं, उस इंसेंटिव के लिए अप्लाई करते हैं, तो बहुत ज़्यादा लोगों ने अप्लाई किया। तो उसके डर से मार्केट में क्या सेंटीमेंट आया कि यूएस में रिसेशन आ सकता है। अब यूएस में रिसेशन आएगा तो जाहिर सी बात है कि यूएस के जितनी भी कंपनीज हैं उन सब में प्रॉब्लम आएंगी आएंगी और प्रॉफिट्स बुकिंग आएंगी आएंगी। और क्योंकि यूएस डायरेक्टली या इनडायरेक्टली हर जगह हर कंट्री में इन्वॉल्व है, तो उस केस में सबको एक फियर आया। और एक न्यूज़ और आए कि जो share market के सबसे बड़े महारथी कहे जाते हैं यानी वॉरेन बफे, कि उनका भी आया कि उन्होंने जो टॉप था तो उन्होंने 50% एप्पल के stocks को सेल कर दिया, तो उसके वजह से भी चिंता लगने लगी कि वाकई क्या मार्केट में रिसेशन आने वाला। और उसकी वजह से अगर आप ग्लोबल सिनेरियो देखेंगे तो पूरा मार्केट, पूरा आपका वर्ल्ड जो है रेड दिख रहा था। और वैसे ही उसी की वजह से उसका इम्पैक्ट, क्योंकि आफ्टर ऑल मार्केट जो एक मार्केट दूसरे मार्केट से कनेक्टेड होता है, क्योंकि होता है कि बॉन्डिंग ईच अदर होती है, तो उस केस में हमारा मार्केट भी छूता नहीं रह सकता था कि अछूत रहा कि नहीं हम हम गिरेंगे नहीं, इसका असर भी इम्पैक्ट देखने को मिला। और मार्केट भी सब कुछ फंडामेंटली स्ट्रांग होने की वजह से, ऐसा कुछ ओवरनाइट चेंज नहीं होने की वजह से मार्केट में भी इतना बड़ा क्रैश आपको देखने को मिला। तो इसका एक रीज़न आपका ये है। सेकेंड बात करते हैं सेकेंड रीजन जिसको से मार्केट में ये क्रैश आया, that is tension buildup in the Middle East. जी हाँ गाइस, जो टेंशन मिडिल ईस्ट में यानी इसराइल और ईरान के बीच जो टेंशन बिल्डअप हो रही है, जब से इसराइल ने जो आपके आ, क्या नाम थे हानि इस्माइल हानिया के जब से उन्होंने एक तरह से इनकाउंटर किया या मार दिया, उसके बाद जो टेंशन आ रहा है ईरान का भी आ रहा है कि वो उसका बदला ज़रूर लेगा और तो उसका अटैक काउंटर अटैक भी हो सकता है, तो उसकी वजह से एक टेंशन मार्केट में आपके वायरल हो रही है, क्योंकि इसराइल को पता है कि बहुत ज़्यादा बड़े लेवल पे इन्वॉल्व रहता है, है एक स्ट्रॉन्ग कंट्री है। ईरान भी आपका पेट्रोल, पेट्रोलियम की सेक्टर में या मिडिल ईस्ट एक स्ट्रॉन्ग कंट्री है, उसके फेवर में कई सारी कंट्री सपोर्ट कर रहे हैं आएंगे। तो उस केस में क्या है, अगर ये यहाँ वॉर भी होता है, क्योंकि वहाँ पर ऑलरेडी रूस और, अ, यूक्रेन का वॉर अभी भी चल रहा है और ये वॉर फिर से स्टार्ट होता है, फिर बहुत ज़्यादा टेंशन होगा। तो इस ग्लोबल टेंशन की वजह से भी एक इतना बड़ा आपको मार्केट में क्रैश देखने को मिल रहा है। ना अब बात करते हैं थर्ड पॉइंट का कि ऐसा क्या रीजन हो सकता है ऐसे मार्केट में crash, that is stressed valuation. जी हाँ गाइज, इंडियन मार्केट एक बहुत हैवी बुल साइड में मार चल रहा है। अब हैवी बुल साइड में चलने की वजह से क्या है कि मार्केट की जो वैल्यू, जो कंपनीज का वैल्यूएशन है, वैल्यूएशन कई गुना मल्टीप्लाई हो चुका है। मतलब जो एक्चुअल कंपनी की वैल्यूएशन है उससे भी कई गुना ज़्यादा मार्केट में ट्रेड कर रहा है। तो दैट मीन, दैट मीन्स क्या होगा, वैल्यूएशन जो है ओवर स्ट्रेच हो गई है और ओवर स्ट्रेच होने की वजह से जो है मार्केट में लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे मार्केट में एक करेक्शन आएगा, एक करेक्शन आएगा। और सेम क्या हुआ कि मार्केट, क्योंकि मार्केट करेक्शन नहीं हुआ, करेक्ट नहीं कर रहा था, हर दिन बाय आ रही थी, बाय जब भी मार्केट थोड़ा डिप कर रहा था बाय आ रही थी। उस केस में क्या हो रहा था कि सबको लग रहा था कि मार्केट में करेक्शन तो आएगा, लेकिन करेक्शन नहीं आ रहा था। तो फिर कई लोग उसका वेट कर रहे थे और एक ऐसा न्यूज़ का कोई वेट कर रहे थे जो, जो, जो हमारे जो सेंटिमेंट है इंडियन मार्केट के जो भी, अ, इन्वेस्टर्स हैं, उनके इन्वेस्टर्स का सेंटिमेंट को बिगाड़े, जिससे मार्केट में प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिले। तो सेम वही आपका जो स्ट्रेच्ड वैल्यूएशन है, ये वैल्यूएशन की वजह से भी प्रॉफिट बुकिंग आपको देखने को मिल रही है। ना बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की, जिसको वजह से मार्केट में, हमारे इंडियन मार्केट में इतना बड़ा करेक्शन आया, that is unimpressive quarter one result. जी हाँ गाइज, अगर आप two thousand twenty five, four twenty five का क्वार्टर वन के रिजल्ट की बात करेंगे, जो आपका अप्रैल के बाद स्टार्ट होता है, उसमें जो कंपनी ने रिजल्ट अब तक जो रिजल्ट पेश किए गए हैं उस रिजल्ट बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेड लाइन पर नहीं है। सबका रिजल्ट जो है एक्सपेक्टेड लाइन पर है या उससे नीचे है। उसकी वजह से जो, जो ग्रोथ है कंपनियों को वो रुक सी जाएगी या रुक जाए, रुक रही है, क्योंकि बैंकिंग परफॉर्म नहीं कर रहा है, डिपॉजिट रेट्स घट रहे हैं। तो वो भी एक कंसर्न हो रहा है कि मार्केट में कि अगर कंपनी परफॉर्म नहीं कर रही है तो फिर उसका वैल्यूएशन कैसे बढ़ेगा, मार्केट कैसे अप जाएगा, तो वहाँ पर भी एक प्रॉब्लम हो रही है। तो उसकी वजह से भी एक करेक्शन आपको जो ड्यू था वो करेक्शन आपको देखने को ये मिल रहा है। ना अब सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है कि हम अपने पोर्टफोलियो का क्या करें, क्योंकि देखिए ये ऐसा जो क्रैश आया है मार्केट में, ये क्रैश आपका ओवरनाइट आया है, मतलब अचानक से आया। अब अच्छा खासा आप फ्राइडे को क्लोज हुए 25,000 के ऊपर आप क्लोज हुए, लेकिन मंडे को आप 24,000 के आसपास ओपन हो रहे हैं। दैट मीन एक बड़ा सा कट आपको देखने को मिल रहा है। तो ये आपको एक्सपेक्टेड नहीं था कितना बड़ा क्रैश आपको देखने को मिला, जिसकी वजह से आपका पोर्टफोलियो क्या होगा, ब्लीड करने लगा। सबका पोर्टफोलियो, जितने लोगों ने पोर्टफोलियो को होल्ड किया हुआ है तो पोर्टफोलियो ब्लीड करने लगा। अब देखिए यहाँ पे दो पॉइंट है, इंडिया का जो ग्रोथ स्टोरी है और इंडिया का जो फंडामेंटल्स है उसमें एक रत्ती भर भी चेंज नहीं हुआ है। मतलब ना ही गवर्नमेंट एंड एंगल से, ना ही ग्लोबल वर्ल्ड ग्लोबल एंगल से, किसी भी एंगल से कोई भी चेंजिंग आपको देखने को नहीं मिल रही है। क्लियर? तो वहाँ पे आप बिल्कुल स्ट्रांग है, कोई प्रॉब्लम आपको नहीं है। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि ये market crash करता है तो हमारे स्टॉक भी क्रैश करते हैं, और जब मार्केट रिकवर करेगा तो इंडेक्स पहले रिकवर करेगा, हमारे स्टॉक रिकवर बाद में करेंगे। तो वहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि अगर आपके पोर्टफोलियो में क्वालिटी वाले stocks हैं, क्वालिटी वाले stocks कौन से हैं, आप जाके गूगल पे सर्च कर लीजिए कौन कौन से स्टॉक जो आपने बाय किए हुए हैं वो क्वालिटी वाले हैं या नहीं है। अगर stocks क्वालिटी वाले हैं तो उनको आप आसान आराम से प्रिसाइसली होल्ड करिए, कोई जल्दी नहीं है आपको सेल करने की, क्योंकि वो जल्दी रिकवर करेंगे और जल्दी उनका अच्छा प्राइस मिल जाएगा आपको। और जब अपॉर्चुनिटी मिलेगी तो उसमें आपको एवरेज करने की भी अपॉर्चुनिटी मिलेगी, क्योंकि अगर आप देखेंगे कि आज भी मार्केट इतना गिरा था, लेकिन कंज्यूमर सेक्टर के जितने भी stocks थे सभी अच्छा परफॉर्म कर रहे थे। सेम तो क्वालिटी वाले स्टॉक अगर आपके आपके पोर्टफोलियो में है तो उसको होल्ड करिए, उसको आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन कुछ ऐसा, कोई ऐसा स्टॉक पड़ा हुआ है जो क्वालिटी वाला नहीं है लेकिन मोमेंटम अच्छा खासा कर रहा था, जिसको आपने उसको पोर्टफोलियो में रखा हुआ था, तो उसका आप टेस्ट चेक कर लीजिए कि उसका लास्ट रेजिस्टेंस कहाँ है। क्लियर? चाहे वो 15 डेज मूविंग एवरेज अप हो, चाहे उसका कोई पिवट्स पॉइंट हो, जो भी आप ट्रेडिंग सेटअप यूज़ करते हैं उसके अकॉर्डिंग चेक कर लीजिए उसका लास्ट रेजिस्टेंस कहाँ पर है। उस रेजिस्टेंस को क्रॉस कर गया है तो उसको भी आप एग्जिट करें, भले ही लॉस में एग्जिट करिए लेकिन एग्जिट कर दिए। क्योंकि होता क्या है कि अगर आप सोचिए कि कोई स्टॉक अगर हंड्रेड रुपीज़ पे ट्रेड कर रहा है और वापस से वो गिर के फिफ्टी रुपीज़ पे आ गया, दैट मीन्स करेक्शन तो आपको फिफ्टी परसेंट दिख रहा है, लेकिन वापस से उस स्टॉक को फिफ्टी रुपीज़ से हंड्रेड रुपीज़ में कन्वर्ट होने के लिए उसको हंड्रेड परसेंट मूव चाहिए होगा। अब हंड्रेड परसेंट मूव आपको ही पता है कितना इजीली पॉसिबल नहीं है कि अगर मार्केट में अप भी होता है तो ten percent, two percent, twenty percent का अपर सेट लगता है, वापस से फिर से मार्केट नीचे आता है, फिर तो मार्केट बहुत दिन तक उस रेंज में घूमता है। दैट मीन हंड्रेड परसेंट को रिकवर करना पड़ेगा, तब जाकर आपका पोर्टफोलियो वो स्टॉक जो वापस उस लेवल पर आएगा। तो उस केस में क्या होगा कि आप लंबे समय तक आपका जो फंड है वो फंस जाएगा। अगर क्वालिटी स्टॉक नहीं है तो जाहिर सी बात है जल्दी उठने वाला नहीं है, क्योंकि क्वालिटी स्टॉक जो बेकार stocks होते हैं सबसे बाद में बुल रन में शामिल होते हैं, ध्यान रखिएगा हमेशा, क्योंकि सबसे बाद में शामिल होते हैं और सबसे बाद सबसे गिरते सबसे पहले भी वही हैं। तो उनको आप एग्जिट करिए, गुड stocks को होल्ड करिए जो काफ़ी आपको हेल्प करेंगे रिकवर करने के लिए।